नमस्कारम सद्गुरु। मंदिर में अपना नाम, नक्षत्र और गोत्र बताकर पूजा करने का क्या महत्व है?
ये चीजें बहुत महत्वपूर्ण थी जब देवताओं को एक खास तरह से बनाया जाता था। जब मैं कहता हूँ कि देवताओं को एक खास तरीके से बनाया जाता था, देखिए ये सब एक बड़ी खिचड़ी बन गया है। ये एक बड़ी खिचड़ी बन गया है, क्योंकि इस संस्कृति को जीवन की अभूतपूर्ण जटिलताओं को समझकर बनाया गया था। लेकिन वे साधन और संस्थाएँ जिन्हें इसे एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाना था, वे पिछले 1800 सालों में बाहरी हमलों वगैरह की वजह से बुरी तरह से बिखर गए।
Things like that. Otherwise, this is a very sophisticated science.
वरना ये एक काफी प्रभावशाली विज्ञान है। उन दिनों हर आदमी हर मंदिर में नहीं जाता था। कुछ मंदिर थे जो सभी की भलाई के लिए थे, वहाँ हर कोई जाता था। लेकिन किसी खास वजह के लिए लोग अपने कुल देवता के पास ही जाते थे। यहाँ तक कि आज भी उनके अवशेष मिलते हैं। लोग वहाँ जाते हैं, लेकिन हो सकता है कि यह देवता अब वैज्ञानिक समझ के आधार पर न बनाए गए हों। तो कुल देवता क्यों बनाए गए? आज अगर कोई सौ साल पहले मरा था तो भी खुदाई करने पर अगर उनको एक छोटी सी हड्डी भी मिलती है तो वो उसे लेबोरेटरी में ले जाकर डीएनए चेक करके और आपका डीएनए चेक करके बता सकते हैं कि ये आपके दादाजी थे। है कि नहीं? अगर कोई दस हजार साल पहले भी मरा हो और अगर उन्हें कोई भी अवशेष मिलते हैं, आज आप इजिप्ट के ममीज को ले सकते हैं जो कम से कम चार हजार साल पुरानी हैं। आप इस मम्मी का डीएनए लेकर इजिप्ट में उस बंदे को खोज सकते हैं जो अभी सड़क पर विरोध कर रहा है कि वो तूतनखामेन का वंशज है। संभव है, है ना? विज्ञान आपको ये एक्सेस दे रहा है। इसी तरह हमने पहचाना। आपको समझना चाहिए कि यह तभी उपयुक्त है जब बाकी सारी चीजें भी बरकरार हों। हरियाणा में खाप पंचायतों को लेकर काफी स्ट्रगल चल रहा है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि कजिन भाई बहनों को आपस में शादी नहीं करनी चाहिए, ये धर्म के खिलाफ है।
मुझे नहीं पता कि वो जागरूक हैं या नहीं कि वो क्यों विरोध कर रहे हैं, लेकिन अगर वो वास्तव में जागरूक हैं तो आपको इसका आदर करना होगा। वो शायद इसीलिए विरोध कर रहे हैं क्योंकि आप नियमों को तोड़ रहे हैं, लेकिन मूल रूप से ऐसा इसीलिए किया गया क्योंकि उन्होंने जेनेटिक ट्रैक संभाल कर रखा था बहुत पीछे तक। हजारों साल तक उन्होंने अपने ही तरीके से जेनेटिक ट्रैक बरकरार रखा, कभी आपस में नहीं मिलाया, ना कुछ ऐसा किया जिससे ये ट्रैक डिस्टर्ब हो, ताकि वंश में अच्छे बच्चे पैदा हों। इतना ही नहीं, आप एक ऐसी शक्ति बनाते हैं जो इस ट्रैक के साथ साथ चलेगी। जरूरी नहीं है कि आपके कुल का हर व्यक्ति मंदिर जाए। आप जाइए और प्रार्थना कीजिए, इसका लाभ सबको मिलेगा क्योंकि हम सभी आपस में जुड़े हुए हैं। आने वाले समय में मेडिकल साइंस में भी ऐसा होगा। अगर उनको कोई शुद्ध जेनेटिक मटेरियल मिलते हैं, शुद्ध जेनेटिक लाइन का मतलब है कि वो लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं कि कुछ ऐसा ढूंढ लें जो आपके डीएनए के लिए काम करे। उसे बस हवा में स्प्रे कीजिए। जिन भी व्यक्तियों का डीएनए उस तरह का होगा उन्हें तुरंत फायदा होगा। अभी वे लोग कह रहे हैं कि एशियंस का डीएनए एक तरह का है और उन्हें आसानी से डायबिटीज हो जाती है। अमेरिकन्स का डीएनए ऐसा है, उन्हें कुछ और हो जाता है। क्या वो ऐसा नहीं कह रहे? तो अगर आप बस एक सप्लीमेंट डाल दें एशियन या अमेरिकन या यूरोपियन लोगों के भोजन में, तो आप लोगों की जीवन शैली बदल सकते हैं। ऐसा हुआ भी है। यूनाइटेड स्टेट्स में ऐसा हुआ है कि उन्होंने कुछ चीजें अपने ब्रेड बनाने और बाकी कई सामग्रियों में डाली। कई बीमारियाँ जिनसे वो 40-50 के दशक में पीड़ित थे वो अब खत्म हो गई हैं, क्योंकि लोगों का डीएनए वैसा है और उनका इलाज कर दिया गया उनके जाने बिना। आज की जनरेशन को यह पता भी नहीं है, लेकिन ये उनकी ब्रेड का हिस्सा है। वो कुछ चीजें खा रहे हैं और कुछ चीजों का अपने आप इलाज हो रहा है। उदाहरण के लिए 50 के दशक में यूनाइटेड स्टेट्स में बड़ी संख्या में लोग डायबिटीज से ग्रस्त थे, जो कि अभी भारत में हो रहा है। उन्होंने पाया कि डी थ्री विटामिन अगर इसे उन लोगों के खाने में डाला जाए तो उनकी डायबिटीज ठीक हो जाएगी। उन्होंने डी थ्री विटामिन ब्रेड में डाला और अमेरिका में काफी लोगों की डायबिटीज ठीक हो गई। अब यह हमारे पास आ रही है, लेकिन अगर हम डी थ्री खाते हैं तो यह हमारे एशियन जेनेटिक्स के लिए उसी तरह से काम नहीं करेगा। हमें कुछ और ढूंढना होगा। हम आपको बता सकते हैं कि आपको क्या खाना चाहिए। तो उन्होंने इसे समझा और इस जेनेटिक लाइन को सख्ती से बनाए रखा और एक शक्ति के स्रोत की स्थापना की इस विशेष डीएनए के लिए, इस विशेष प्रकार के जेनेटिक ट्रेंड के लिए।
और जब वे वहाँ जाते हैं तो वो ऊपर बैठे किसी भगवान से ये सब नहीं कह रहे, वे बस ये रजिस्टर करा रहे हैं कि ये मैं हूँ, मैं इस वंश से हूँ, ये मेरा गोत्र है, ये मेरा नक्षत्र है, ये मेरा कुल है, मतलब मैं अपना डीएनए मटेरियल रजिस्टर करा रहा हूँ, ये मेरा डीएनए है, मेरी मदद कीजिए। ये सबसे वैज्ञानिक तरीका है। विज्ञान जो खराब हो गया, टेक्नोलॉजी सही तरीके से ट्रांसफर नहीं हुई, आज ये सब खिचड़ी बन गया है। इसलिए ये पहले जैसे काम नहीं करेगा। अगर उन्होंने जेनेटिक लाइंस को बनाए रखा होता तो वो उसी तरह से काम करता, लेकिन अभी आपको पड़ोस की लड़की से प्यार हो गया, वो कोई भी हो सकती है। आपकी पसंद उन चीजों को बनाए रखने से ज्यादा अहम हो गई है। मेरा मतलब समाज बदल गया है, तो उन चीजों का अब मतलब नहीं रहा। लेकिन जब चीजें सही तरह से बरकरार थीं तो इसका महत्व था। ये जीवन की एक बेहतरीन समझ थी, जेनेटिक्स की और उसके काम करने के तरीके की एक बेहतरीन समझ।